सब्सक्राइब करने से जो में फाइदा है कि एक सर्जरी जो है वो अच्छी तरह से सर्जन कर सकते हैं सर्जन अच्छी तरह से कर सकते का मतलब क्या है एक तो उसको जो दिखता है वो बहुत अच्छा दिखता है बहुत क्लियर दिखता है थ्री डामेंशनल व्यू दिखता है उसके इलावा सर्जन का जो मैनुवरिंग है जो उसका मूवमेंट्स है वो बहुत ही अच्छे मतलब बहुत सारा freedom से वो moments कर सकते हैं, बहुत ही precise और delicate work वो सर्जन कर सकते हैं, और तीसरा कि सब तरह से vision और instrument का control जो है वो सर्जन के पास है, तो ये बहुत stable platform है, कोई tremors वगेरा भी नहीं आता है, moments, motion भी नहीं आता है, तो उसे बहुत ही अच्छा काम सर्जन कर सकते हैं, तो ये करने से patient को फाइदा होता है, दरत कम होता है, उसका bleeding बहुत कम होता है, दर्दी इतनी major surgery में normally कोई blood loss नहीं होता है, बिना bleeding का, बिना pain बहुत कम होता है, recovery काफी fast हो जाती है, और इससे क्या होता है, कि अगला जो और treatment कराना है, मानो cancer के patients के लिए और chemotherapy करना है, तो ये काफी जल्ली और fast शुरू हो सकता है, इससे आप पूछेंगे कि नुक्सान क्या है, नुक्सान वैसे कोई नहीं है, एक cost काफी ज़्यादा है, खर्चा, जो main आज disadvantage है, रोबोटिक टेकनालोजी का, क्योंकि रोबोट का initial cost और उसका maintenance cost काफी हाई होता है, इसके अलावा, surgeon को भी थोड़ा train होना पड़ता है, क्योंकि एक नई technology है, नई तरह से उसको train करके, उसको ये technology, he has to undergo this training, तो उसके बाद वो surgery कर सकते है, रोबोटिक का platform पर, तो ये एक मुख्या उसके disadvantage है,